Dosto yadi aap apne computer या Laptop में Bluetooth को चलाना चाहते हैं और आपके कंप्यूटर या Laptop में Bluetooth काम नहीं कर रहा है और आप है सो bluetooth adapter की मदद से यानी कि bluetooth dongle की मदद से अपने कंप्यूटर या Laptop में Bluetooth को चलाना चाहते हैं और आप कंफ्यूज है दोस्तों कि आपको कौन से bluetooth adapter को परचेज करना चाहिए, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होगा दोस्तों। और वीडियो के लास्ट में बताऊंगा कि मैं कौन सा bluetooth adapter का यूज करता हूं Bluetooth को चलाने के लिए, ठीक है। बस आपको वीडियो को पूरा देखना है। तो इसके लिए दोस्तों मैं आपको लेके चलता हूं अमेजन की वेबसाइट पर, यहीं से समझाता हूं, ठीक है। यह सबसे बेस्ट है समझाने का तरीका, यहाँ से ही समझाते हैं आपको। तो दोस्तों सबसे पहला जो bluetooth adapter है दोस्तों वो आता है TP link की ओर से, TP link 5.0 bluetooth adapter, ठीक है। TP link 5.0 अभी 5.0 चल रहा है और इसका जो मॉडल नंबर हो गया दोस्तों ये UB500 हो गया, ठीक है। यदि आप इस bluetooth adapter को यानी कि Bluetooth के dongle को परचेज करेंगे तो इसका बेनिफिट क्या है सुन लीजिए। ये विंडोज 7 हो गया, 8.1 हो गया, 10 हो गया, 11 हो गया, सभी में काम कर जाएगा, ठीक है। चाहे डेस्कटॉप हो, पीसी हो, माउस हो, कीबोर्ड हो, प्रिंटर हो, हैंडसेट हो, स्पीकर हो, यानी दोस्तों जितने भी डिवाइस होते हैं जो Bluetooth के थ्रू से चलते हैं कंप्यूटर में, सारे डिवाइस को आप जो है अपने कंप्यूटर में कनेक्ट कर सकते हैं Bluetooth के थ्रू से। इसका रेटिंग भी देख सकते हैं काफ़ी तगड़ा है, 4.3 का रेटिंग है, लगभग इतने लोगों ने इसे परचेज किया है। इसका प्राइस भी देख सकते हैं काफ़ी कम है, कम नहीं है लेकिन ठीक ठाक है, एक मिड रेंज में है, ठीक है। साथ ही दोस्तों इसका स्पीड वगैरह जो है वो काफ़ी तगड़ा है। इसके अलावा यदि आप लेना चाहते हैं तो इसका एक छोटा वर्जन है, एक वर्जन नीचे वाला 4.0 वाला, ठीक है। ये भी TP link का ही है लेकिन ये 4.0 का है, इसे भी आप ले सकते हैं। बस इन दोनों में फ़र्क ये है कि इसका जो प्राइस है वो तो 100 रुपया कम है। यदि आप 100 रुपया ज़्यादा देते हैं तो आपको स्पीड ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। 5.0 वाला में स्पीड ज़्यादा है और यदि आप 100 रुपया कम देते हैं तो फिर आपको स्पीड थोड़ा सा झेलना पड़ेगा, क्योंकि 5.0 का स्पीड ज़्यादा है 4.0 की अपेक्षा में। तो मैं तो बोलूँगा कि 100 रुपया ज़्यादा देके आप 5.0 वाला ही परचेज कीजिए। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं और भी बहुत सारे Bluetooth के अडाप्टर है, जैसे ये वाला अडाप्टर यदि आप परचेज करेंगे तो इसमें Bluetooth और वाईफाई दोनों हैं, लेकिन इसका दाम बहुत ज़्यादा है, ठीक है। इसका देखिए मात्र एक सौ चौरानवे रुपये में आपको मिल जाएगा। यहाँ देखिए मात्र दो सौ निन्यानवे रुपये में ये मिल जाएगा, लेकिन इसमें आपको झेलना पड़ सकता है। झेलना क्या पड़ेगा कि इसका जो स्पीड है दोस्तों वो तो एकदम कम मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही कनेक्ट होगा फिर डिस्कनेक्ट होगा, कनेक्ट होगा फिर डिस्कनेक्ट होगा, यानी कि Bluetooth जो है दोस्तों वो आपका छोड़ छोड़ के कनेक्ट होगा, ठीक है। कनेक्ट रहेगा, पता चलेगा कि आप गाना सुन रहे हैं और डिस्कनेक्ट हो गया अपने आप। इसके साथ ही बीच बीच में यदि आप सॉन्ग को प्ले कर रहे हैं, स्पीकर वगैरह कनेक्ट कर लिए हैं ब्लूटूथ का और सॉन्ग को प्ले कर रहे हैं तो सॉन्ग जो है दोस्तों वो आपका छोड़ छोड़ के भी आ सकता है। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि यदि आप लेना ही चाहते हैं, आपके पास पैसा नहीं है तो आप मत लीजिए, रुक जाइए। लेकिन यदि आप लेना चाहते हैं तो आप TP link का एकदम 5.0 वाला खरीदिए, ये सबसे बेस्ट है, एकदम वन टाइम इन्वेस्ट कीजिए और एकदम लाइफ टाइम यूज कीजिए। इसीलिए मैं यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ डेढ़ सौ वाला भी है, लेकिन मैं इसके बारे में नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। मैं आपको बोलूँगा यदि आप लेना चाहते हैं तो वही लीजिए, नहीं लेना चाहते हैं तो कुछ दिन ठहर जाइए, ठीक है। यदि पैसा नहीं है तो कुछ दिन ठहर जाइए, लेकिन आप लीजिए 5.0 वाला ही। और यदि आप मेरी बात करेंगे दोस्तों तो मैं जो हूँ वो यही यूज कर रहा हूँ, TP link का 5.0 वाला, ये वाला, ठीक है। इसी को मैं यूज कर रहा हूँ और ये बहुत ही बढ़िया है। लगभग वन ईयर हो गया है मुझे इसे यूज करते हुए, अभी तक कोई भी कनेक्टिंग का इशू या कोई भी किसी तरह का इशू मुझे देखने के लिए नहीं मिला है दोस्तों। यदि आप देख सकते हैं दोस्तों तो देखिए यहाँ पे थोड़ा फोकस नहीं कर रहा है, आप देखिए फोकस किया, TP link का है मेरे हाथ में, ठीक है, और ये 5.0 वाला ही है, इसी को मैं यूज कर रहा हूँ। यहाँ पे थोड़ा फोकस नहीं कर रहा है, देखिए, ठीक है। तो इसको जो है दोस्तों आप परचेज कीजिए और यूज कीजिए, आपको कभी भी फ्यूचर में कोई भी लफड़ा नहीं देखने के लिए मिलेगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे समाप्त कर देते हैं। इस वीडियो से आपको यदि थोड़ा सा भी फायदा हुआ दोस्तों तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Jai Hind Dosto.